अब काफ़ी दिन पहले से एक मेरे को एक कमेंट मिल रहा है, साथ ही साथ इंस्टा पे भी लोग डीएम कर रहे हैं कि ये प्रॉब्लम क्यों आता है, इसको सॉल्व कैसे करेंगे। तो प्रॉब्लम होता है कि जब भी वो ट्रेनिंग स्टार्ट करते हैं ना तो उनका FREE FIRE BUTTON काम ही नहीं करता। साथ ही साथ अगर वो क्लैशेस कोड भी कभी खेल रहे होंगे और उस टाइम उनका FREE FIRE BUTTON काम नहीं करता, बाकी सारे बटन आराम से काम करते हैं लेकिन FREE FIRE BUTTON वर्क नहीं करता। और भी मोड होते हैं जिनमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो इसको ठीक कैसे करेंगे यही सॉल्यूशन वो लोग जानना चाहते थे। तो मैं सबको रिप्लाई नहीं दे सकता, इसके लिए मैं सोचा एक वीडियो ही बना दूं। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप जरूर से मेरे को बताना, एंड आपका डिवाइस कितने जीबी रैम वाला है ये कमेंट करके मेरे को जरूर से बता देना। और हाँ यार, मैं जानना चाहता हूँ आप कहाँ से मेरी वीडियो देखते हो, तो अपना स्टेट जरूर से कमेंट कर देना मेरे कमेंट बॉक्स में। सो चलो इसको सॉल्यूशन क्या होने वाला ये देख लेते हैं और साथ ही साथ देख लेते हैं कि ये प्रॉब्लम आखिरकार आता क्यों है। सो बेसिकली ये प्रॉब्लम आपको दो तरीके से देखने को मिलेंगे। एक तो आपके स्क्रीन पे गोल गोल लोडिंग का साइन दिखता रहेगा और आपका FREE FIRE BUTTON और कोई भी बटन काम ही नहीं करेगा उस टाइम जब आपका लोडिंग शो करेगा। अब ये तो होगा एक प्रॉब्लम, ठीक है। दूसरे प्रॉब्लम में क्या होता है, ना ही आपको गोल गोल लोडिंग शो करेगा और ना ही कुछ शो करेगा, सिंपल आपका गेम नॉर्मली ऑन रहेगा और आपका कुछ भी काम नहीं करेगा, या तो सिर्फ आपका FREE FIRE BUTTON काम नहीं करेगा और बाकी सारे बटन्स काम कर सकते हैं बट FREE FIRE BUTTON काम नहीं करेगा। तो इस तरीके का अगर प्रॉब्लम आपके साथ हो रहा है तो ये वीडियो जरूर से देख लेना, मैं पूरा आपको समझा दूंगा किस तरीके से ये क्या होता है और इसको ठीक कैसे करेंगे। सो पहले हम लोग सॉल्यूशन में देख लेते हैं, जब आपका गोल गोल राउंडिंग लोडिंग शो करता है तब बटन्स काम नहीं करते, तब क्या करना चाहिए। देखो ये प्रॉब्लम बेसिकली सर्वर के डाउन होने के कारण होता है और या तो आपका इंटरनेट कनेक्शन डाउन होने के कारण होता है। देखो ये दोनों प्रॉब्लम अगर आपके फोन में या फिर सर्वर में है तो ये प्रॉब्लम हो जाता है, मतलब लोडिंग शो करेगा और आपका कोई भी बटन्स काम नहीं करेंगे। तो अगर सर्वर का प्रॉब्लम है तो आप कुछ कर ही नहीं सकते, सिर्फ वेट करो, अपने आप ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन अगर आपके इंटरनेट कनेक्शन में प्रॉब्लम है, यानी कि स्लो इंटरनेट कनेक्शन आपका है, तो आपको बार बार ये लोडिंग वाला सिंबल शो करेगा और आपका बटन्स काम नहीं करेंगे। तो इसके लिए आप, आप इंटरनेट कनेक्शन सही करो। अब ये तो हो गया राउंड राउंड, अगर आपका सिंबल शो कर रहा है तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि मेरा प्रॉब्लम है। लेकिन अगर आपको ये शो ही ना करे फिर भी FREE FIRE BUTTON काम ना करे तो ये क्या कर सकते हैं हम लोग और ये प्रॉब्लम कहां से आखिरकार आ रहा है। तो देखो सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपके डिवाइस में कम रैम है, यानी कि दो जीबी तीन जीबी ऐसे रैम्स है, तो आपका ये प्रॉब्लम हमेशा देखने को मिल सकता है, क्योंकि यार उस टाइम ना मल्टी टच काम नहीं करता। जितना ज्यादा रैम रहेगा उतना अच्छा मल्टी टच काम करेगा। और देखो आप एक फिंगर से तो गेम खेलते नहीं हो, एक फिंगर से खेलते तो आराम से कोई भी रैम वाले फोन में चल जाता ये गेम और FREE FIRE BUTTON स्टक होने का सवाल ही नहीं होता, ठीक है। अब देखो हमारे फोन में मल्टी टच कितने काम कर रहे हैं, इसको देखने के लिए सिंपल से आपको प्ले स्टोर पे जाना है। यहाँ पे आपको लिखना है मल्टी टच टेस्ट और यहाँ पे सर्च कर देना है। जैसे सर्च करते हो तो टॉप पे ही एक आपको एप्लीकेशन शो करेगा, उसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा है इसलिए ओपन दिखा रहा है, तो ओपन सिंपली यहाँ पे करना है और यहाँ पे देखो टच मी का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे जितने आप फिंगर रखोगे उतने मल्टी टच यहाँ पे शो करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे पांच फिंगर रखा हूँ, पांच से ज्यादा मेरा नहीं हो रहा, यानी कि मेरा मल्टी टच मैक्सिमम पांच सपोर्ट करेगा। फाइव फिंगर एक साथ मेरा टच पे काम कर सकता है। तो आप अपने फ़ोन के हिसाब से देख लेना आप में कितना शो कर रहा है, उसी हिसाब से आपका मल्टी टच वर्क करता है फ़ोन में। अब देखो ये भी सही है, तो आपको एक और चीज़ देखना है कि आपका टच स्क्रीन सही है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे फ़ोन में टच स्क्रीन ही खराब हो जाता है, जिसके कारण यार आप कहीं पे टच कर पाते हो कहीं पे नहीं कर पाते हो। तो इसके लिए सिंपल से आपको चेक करने के लिए एक और एप्लीकेशन है जिसकी हेल्प से आप ये चेक कर सकते हो कि आपके फोन के टच स्क्रीन का हर पॉइंट वर्क कर रहा है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे बंदे का फोन में ऐसा भी होता है कि उनका टच स्क्रीन बिल्कुल सही होता, बिल्कुल कहीं से टूटा नहीं रहता, फिर भी अंदर से उनके टच स्क्रीन में फॉल्ट आ जाता है और कहीं पे पॉइंट पे वो वर्क नहीं करता टच। तो आपको ये चेक करने के लिए सिंपल सा प्ले स्टोर पे जाना है, टाइप करना टच स्क्रीन टेस्ट और सिंपल सा सर्च पे क्लिक कर देना। जैसे सर्च पे क्लिक करते हो तो टॉप में आपको एप्लीकेशन शो करेगा, उसको जाके इंस्टॉल कर लेना है। मेरे पे पहले से इंस्टॉल है तो ओपन का ऑप्शन दे रहा है, सिंपल इसको ओपन कर लेते हैं। जैसे ओपन करते हैं स्टार्ट टेस्ट का ऑप्शन मिलेगा आपको, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको बहुत सारे डॉट दिखेंगे। अब इसमें करना है क्या है ना, सिंपल सा सबको फील करना है ग्रीन कलर से। फील करने के लिए सिंपल उस पर आपको ऐसे ऐसे स्लाइड करते जाना है, सब फील होते जाएगा। तो ऐसे हमें आपको टेस्ट करना है, ठीक है। अब ऐसे ऐसे करते जाओगे तो जहां पे आपका टच स्क्रीन मान लो खराब है वहां पे ये फील नहीं होगा, कभी होगा ही नहीं। तो आप समझ जाना आपका टच स्क्रीन में प्रॉब्लम है। तो मेरे में देखो सारे के सारे फील होते जा रहे हैं, कोई भी ऐसे बच नहीं रहा, सब फील हो जा रहे हैं, मतलब मेरा टच स्क्रीन बिल्कुल सही है, एकदम प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो इस तरीके से आप टेस्ट कर सकते हो। आपका अगर टच स्क्रीन खराब है तो आपको रिप्लेसमेंट करवाना पड़ेगा, यानी कि टच को चेंज करवाना पड़ेगा किसी शॉप पे जाके, ठीक है ना, तब आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। क्योंकि टच ही खराब होगा तो आपका वहां पे फायर बटन वर्क कैसे करेगा या फिर कोई और बटन वर्क कैसे करेगा। मेरे में देखो टेस्ट पास का ऑप्शन आ गया और मेरा में देखो सारे फील हो चुके हैं, मतलब मेरा टच एकदम प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो आप इस तरीके से टेस्ट कर सकते हो आपका टच स्क्रीन सही है कि नहीं। अब इससे ज्यादा ये प्रॉब्लम किसी और चीज से नहीं आ सकता, जितना मैंने बताया ये चीजें कर लो। अगर आपके साथ ये हो रहा है तो देख लो, मैंने जो जो बताया वो करो। और एक चीज है कि अगर आपने फायर बटन बहुत ज्यादा छोटा रखा है तब भी आप मिस फायर हर बार हो सकते हो, मतलब जब भी एनिमी सामने आएगा तो मिस फायर हो जाएगा। इसलिए फायर बटन का साइज हमेशा प्रॉपर रखो जिससे आप टच कर पाओ बढ़िया से, एंड फायर बटन का प्लेसमेंट भी सही जगह पे रखो जिससे आपका फिंगर आराम से वहां पे जा सके और अच्छे से आप ड्रैग कर पाओ।